और जिनको केवल यूटूब पे खोजना बेटा वो टालते रहें उनको कोई भी रोकने वाला नहीं ये बताओ अगर यक्स प्लस वन में हम तुमसे पूँचें कि बचवा यक्स से गुड़ा करो तो कौन कौन कर लेगा इमांदारी से बताना दिल पे हाथ रखे यस या नो कर लोगे या नहीं बताओ रोसन यसराज सिंग एक गंटा पढ़ाई करवाते हो जिसमें से आदा गंटा ही चलती है अच्छा आदा गंटा का होता है बिटा तुमारे जैसे लोगों की वज़ा सही तो समस्या आया न क्योंकि तुम सुनते तो हो नहीं हो बिलकुल कुछ नहीं सुनते हो ना समस्या यह है चलो कर लोगे सभी ठीक है तो यह चीज अगर तुम कर लोगे तो आप दूसरे का जबाब दो क्या तुम इसको भी कर लोगे यक्स प्लस टू और यक्स प्लस थ्री क्या इसको भी कर लोगे देखो समझो यहां पर समझो यहां पर यह सब हमें करना है कलाफ नाइंथ में अगर हम है तो हमें यह आना चाहिए हमारी यह बुक में है मतलब तुम समझ रहे हो ना चलो देखो तो कैसे करेंगे इसको थोड़ा सा इसका कंसेप्ट हुआ आप लोग सीख लो यहां से समझ लो बिटा इसका अंसर बता दो अगर आप लोगों को आ रहा है तो गुड़ा करना है मल्टीपल कर लो सर्बेश पांडे रुद्र परताब कि आगर हमने लिखा हमें क्या-क्या सी langsam अभी जो उसके बारे मीं बात करेंगे थोड़ा सा गुड़ा joint i웠 और घातांक की देखो जैसे मानलो मैंने लिखा 4x का स्कॉयर अगर मैं तुम से पूछ हूँ कि बेटा इसमें यक्स का स्कॉयर का गुडांग क्या है तो क्या होगा अब बता मुझे लेकिन अगर मैं तुम से पूछ हूँ कि बचवाई यह बताओ राजा कि 13 यक्स यहां पर घात जो है 5 ह मतलब 5 है इस पर है चुरकी पर तो इस पर घात क्या होगी बताओ सोच के बताओ सभी जल्दी से सभी बच्चे बताओ यहां से समझो देखो जो हमारा यह वरियेबल है जैसे हमने कहा यक्सी स्कॉयर का गुडांग क्या होगा तो यक्सी स्कॉयर का गुडांग यहां पर ब पांच का गुडांग तो क्या है इसमें यक्स की घात पांच का गुडांग है वो तेरा है क्या है तेरा है लेकिन अगर मैं इसमें तुमसे पूछू क्या पूछू इसमें मैं अगर तुमसे पूछू कि बेटा यह बताओ यक्स की घात पांच का गुडांग क्या है यक्स की ओपर चुर्की पे लगाए वह क्या है घातांक है जो बगल में है उसके वह क्या है गुडांग कोफिसीयंट है गुडांग और घातांग ठीक है कोई दिक्कत किसी को नहीं ना तो आप समझ गए घातांग को ठीक है, ओके, नो प्राब्लम, चलो, तो बिटा जो घाता आंख होता है, इसे इक्स्पोनेंट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इक्स्पोनेंट बोलते हैं, ठीक है, तो आप ये समझ गए, अब हमें मतलब की चीज समझना है, बहुत ही प्यार से समझो, एकदम एक एक समझो, तो जब हम मल्टीपल करते हैं, तो गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती हैं, अगर सभी जो चर हैं, वो समान है तब, इस बात को याद रखना, ठीक है, गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती हैं, अगर चर समान है, बरियेबल समान है, तो घाते जुड़ ज कि जल्दी से सभी बच्चे बताओ अंकुस राज कितना आएगा अगर इसका गुड़ा करोगे तो घात कितनी आएगी यह कुष्टन में बताऊंगा अभी सब इस टाइप का में सब बताऊंगा लेकिन पहले तुम कांसेप्ट चीफ जाओ तब बलराज बॉस बताओ मन्स्टियर इनका नाम है बनवारी बिटा बनवारी तुम्हीं लगाओ कुछ किनारे मुझे हां क्या आएगा इसका कौनों आंसर ना बताएगा का अभी तक दस बता रहे हैं ठीक है ठीक है देखते हैं तो बचवा क्या करते हैं बाबू यक्स सब में है तो यक्स हो गया इनकी घाते देखो यहां पर पांच है यहां पर एक है तो पांच एक छे दो आठ और तीन कितना हो जाएगा ग्यारा यह ग्यारा होगा देखो कुछ यह लोगों को confusion है उनको यह confusion है जो 10 बता रहे हे अधिकांस 10 बता रहे है कि चैट तो 5 है और 2 है और 3 है क्यों भाई कूल तुमें यह लग रहा है ना कि कि मतलबी तुमको गरीब दीख रहा है इसके कोपड ships कोront नहीं दिख रही ए जिसके छोटा छोटा पार है उसको चटढहा मान लिए और इसके जोटा 정도 से नहीं है तो न किहीं वह के शही इत्ता होँ जारहेगा तो इसकी भले कोई तो नहीं है लेकिन भी वन जोड़ोगे चाहे इधर उधर कहीं भी जोड़ो इससे कोई मतलब नहीं है ठीक है कुक बित मीना जी बहुत-बहुत थंक्यू आपको लेकिन विचार करेंगे आपकी बातों पर यह कौन है प्रियंका पीबियर स्टडी भाई जो लोग बोल रहे हैं इनको बला करिए वाट सप्याद हो जी प्रियंका पीबियर स्टडी नाम से कोई आया है उसे बला करिए आप बला करिए देखो हमें न लगाओ इसमें हाँ चलो तो कितना हो जाएगा यक्स की घाते ही लेबन हो जाएगा ठीक है यह समझ गए न सभी यह चीज यहां से आपको क्लियर होना चाहिए मुझे लग रहा वीडियो कुछ गडबड कर रहा है क्या गडबड करेगा तो बताना तो बेटा यह हो गया आपका अगर हम इसी करम में आपसे एक और सवाल पूछें की बताओ 3 यक्स की घात 1 इंटू 3 एक्स और इंटू यह 45 यक्स का 5 और इंटू एक्स इसमें मुझे बताओ कितनी घाताएगी सबी बच्चे घात बताओ हिमानसु बर्मा जी बताइए कितनी घात आएगी हिमानसु बर्मा इसकी घातांग कितनी होगी फाइनल में अच्छा एक बात बताओ इसमें मैं अगर तुमसे पूछ हूँ कि यक्स की घात पांच यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है तो कुछ लोगों को तो अभी यक्स की घात 5 दिखी नहीं रहा है यक्स की घात 5 कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है देखो यह में 1 घात है यह में कुछ नहीं 1 है इसमें 5 है यह नहीं यहां है तो यक गात 5 का जो गुडांक वो का है और पैतालिस क्या है 45 इसका गुडांक तो अगर हम इन सब का मल्टीपल करेंगे तो बच्वा देखो तीन का तीन में हो जाएगा और फिर नौ का पैतालिस में हो जाएगा तो फाइनल में कितना आएगा नौ पचे पैतालिस और नौ चोग छातिस चार चालिस और चार चावालिस ठीक है इतना कोई दिक्कत नहीं नौ का गुडा कर लो भाई नौ पचे तालिस हासिल चार नो चोग 36 अब आच शतीस चार चलिसे तो होगा यक्स की घाते देखो वन और यह 1257 और 18 405 यक्स की घाताँएगा कितना आएगा 405 यक्स की घाताँएगा लिख लो सभी वीडियो में थोड़ा बहुत मिश्टेक हो रहा है थोड़ा हैं कर रहे का यह बताना अगर थोड़ा हैं करेगा तो बिल्कुल टेंशन मतले ना तुम है ठीक है परिंसे स्री वास्तों पढ़ बेटा पढ़ लो चारसो पांच आएगा पैतालिस आएगा कि नो पचे पैतालिस हांसिल चार नो चोग शतिस चार चार चालिस ठीक है अब यहां पर समझो अगला यह तो तुम समझ गए अब मैं जीसमें जादा नहीं जलाने वाला हूं क्योंकि तुम लोग यह काहते हो आग कि देखो बेटा समझो समझो बिल्कुल टेंशन मतलो मैं बहुत पढ़ाओंगा टेंशन मतलो है सुनो कल तो टेस्ट है ना कल सटर्डे को टेस्ट है बेटा 200 रुपए का इनाम रहेगा कल कख्छा नो में जो चार से अधिक कुष्टन कर लेगा दस में से चार कर लेगा उस से 200 रुपए मिलेंगे जैसे अब की बार देखो दीपांसु को मिला था नाब्वय को मिला था उसमें से हमें लग रहा है कोई लिया था कोई नहीं लिया था अब इस कुष्टन में कौन कौन कर लेगा जैसे यक्स इंटू एक्स प्लस वन है इसका मल्टिपल कैसे करते हैं यहां से समझो आजय पाल बेटा यहीं चलता है कलास यूटूब पर चलता है ठीक है चैनल सब्सक्राइब कर लो बस चलेगा इसमें क्या करते हैं भाया बीच अंख sondern करो इसे बने गां बीच में प्लस का साने तो प्लस रहेगा यह यक्स का मल्टिपल वन में करोगे बैटा तो यकस LIVE है फाइनल में क्या करोगे युद्त का यक्स में गुड़ा एक सख利यर हो जाएगा और प्लस यक्स का वन में तो यह मैं हो जा essay मैं यह के और Nikki त पढ़ाई उड़ाई हो रही कि नहीं बंटी सिंग बेटा पढ़ लो पढ़ लो PBR study app में बिल्कुल क्लास होती है वर्तिकाजी बिल्कुल होती है होती है क्लास बहुत सारी क्लास होती है यह समझ गए इसको मैं मिटा रहा हूँ स्क्रीन साट ले लिए उस अभी चलो देखो बच्चा अब यहां से तुम समझो यह तो एक छोटा फथा अभी दो पद का दो पद वाले में गुड़ा करना पड़ेगा आपके 2.5 में देखो तो दिया है तो आज मैं तुमको उसके लिए तैयार कर रहा हूं ठीक है आज मैं तैयार कर रहा हूं तुमें उसके लिए देखो जैसे अगर मैंने कहा कि यक्स का इसका गुड़ा करना है यक्स प्लस 5 में आप लोग मुझे अंसर बता दो इसका जल्दी से कितना ईगा चलो मुझे इसका आंसर बता दो तब हम एने किहां तुमें आ रहा है किनो को आ रहा है है हुआ है हुआ है यह स्टडी चैनल बेटा तुम पढ़ लो पढ़ लो नहीं तुम्हारे नुपर सब गिरेगा हुआ हुआ है पढ़ लो जल्दी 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 करो इसको बलाक करो भाई यह स्टडी चैनल नाम से कमेंट आ रहा है इसे तुरंद बलाक करो ना लायक कहीं का इडियट एक लोग का कमेंट करे जा रहा है नाम ले लेके बार बार तुरंद बलाक करो इसे चलो अ को गया बहुति सिंग तुम्हें मुझे नहीं लगता तुम सी आरपी अप में हो नहीं नहीं मुझे लग नहीं रहा कि इसे आर्पीय करो बहुत ही इज़त के साथ मैं नोगों से बात करता हूं जो हमारे देश की सेवा में लगें लेकिन आपके कमेंट से नहीं लग रहे देखिए यहां पर समझिए यक्स स्कॉयर का यक्स में गुड़ा करोगे तो भाई यक्स का स्कॉयर इंटु एक्स यह इतना हो जाएगा बीच में प्लस का साइन लगेगा यक्स का स्कॉयर इंटु किस में हो जाएगा फाइप में यह आपका बनेगा structure इस तरह का आपका धांचा बनेगा ठीक है तो बच्चा अब क्या करोगे बाबू यहां से समझो अब मैं हेडिंग चाहे मिटा दूं उससे कोई मतलब है नहीं से ङक्ष का गात दो है इसका गात एक है तो बैया यह फाइनल में घात हो जायेगी तीन ठीक है और जैका फाइण करोगे बेटा दीखो घात से कोई मतलब नहीं इस तरह का गड़ा यह वहात आंक में नहीं होता है किस में होता है है त्रश्रिया बीजनेगे आपकाई!!!! यूटूब पे अभी नहीं पॉसिबल है चलाएंगे भविस्य में लेकिन अगर अभी पढ़ना है तो आप application में चले जाओ पीवियर स्टडी एप में चलो तो यह हो गया अब यहां से एक चीज समझना है कि यक सी स्कॉयर का गुड़ा पांच में करेंगे तो क्या होगा अखिर यह बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है यादो जी आपको पानी पीना है आपको कहीं पानी नहीं मिल रहा है दुनिया सुक गई है अभी बहुत पानी है दुनिया में चलो देखो इसका गुड़ांग कितना है पहले कोई बताए इस चचा का गुड़ांग क्या है इसका गुड़ांग क्या है जल्दी बताओ इसके साथ कुछ नहीं है तो इसका गुडांक वन है जैके क्यों न सहाय हो के गनपद सहाय है चलो इसका गुडांक कितना है वन है तो पांच का वन में मुल्टिपल करोगे तो पांच ही रहेगा बाकि इसके घातवात से कोई फरक नहीं पड़ता है हां पडोशी के घर में कितना भी कि दान्स हो रहा है तुमसे बॉल चाल नहीं है तो क्या करोगे अपने कुद लों के ले जाओगे तो है नहीं तो वही हाल इनका है यह जूड़ें के नहीं आपस में तो यह फाइनल में आपको हो जाएगा पांच एक स्काइर यह आपका इतना फाइनल हो गया इसके आगे इस पर लग रहा कि नहीं जुड़ेगा तो बोलो नो जल्दी से कमेंट करो बिल्कुल भी देर नहीं करना तुरंत करो भई बाबु देखो बिलकुल देर नहीं करो ऐसे मजा नहीं हारी दिल मत थोड़ो जल्दी से बताओ चलो वाट्सअप यादो जी आप पढ़ाई कर लीजिए पढ़ाई कर लीजिए नहीं अभी वाइफ के चक्कर में यहां पाइप निकल जाएगी फिर मार पढ़ने लगेगी यहां पढ़ लीजिए तो अच्छी बात है बेज्जती नहीं चलो देखो अब जो लोग बोल रहें कि यह जुड जाएगा यहां से समझ लो यह दोनों नहीं जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा कभी देखे हो सेर के साथ बकरी की साथ हो जाए बताओ देखे हो सेर के साथ बकरी की साथ हो जाए देखे हो नहीं देखे हो ना कुटा के साथ बंदर की साथ हो जाए नहीं देखे हो ना बंदर की बंदर में होती है कुटा की कुटा में होती है सेर की सेर में होती है इंसान की इंसान में होती है इंसान की तो धर्म अलग होना चाहिए जाती करें देखो थोड़ा बेवहारिक समझाए तो समझ पाओगे अगर साधी की बात करें जो कि हर किसी को समझ में आजाता है बहुत आराम से चोटा पिल्ला भर का बच्चा है उसको भी समझ में आजाता है तो पहला नंबर तो धर्म एक होना चाहिए दुफरा नंबर जाती इफ होनी चाहिए जो हमारे समाज का माहल है उसके अकार्डिंग बाकि कानून और नियम और संभिधान के अकार्डिंग तो कुछ भी हो हर कोई किसी भी काष्ट या धर्म में कर सकता है बस 18 साल का होना चाहिए तो लेकिन वह मैं क्यों बता रहा हूं यहां भी इसमें से दो रू कि अधर कुछ नहीं होना चाहिए ठीक समझ रहो ना तो यानि ऐसे समझ लो अब तुम ऐसे समझ जाओगे तो बहुत अच्छे समझ में आजाए गा पहला नमबर जैसे आपके अगर सिष्टम में बात करें तो धर्म एक कोना चाहिए तो इन में क्या भया इन में दूसरा क्या होना चाहिए एक हमारे इस देश समाज में साधी करने के लिए धर्म एक होना चाहिए जाती एक होनी चाहिए मतलब नार्मली जो समाज इक लोग मानते हैं तो इसमें क्या होना चाहिए चर बराबर होना चाहिए और घात बराबर होना चाहिए समझ गए ना, कब इनको जोडने के लिए ये तब जुडएंगे जब इनका नमबर 1-4 बराबर हो नमबर 2 गाथ बराबर हो जैसे तुम देखो ना, मालज दो लोग का धर्म हेका है एक लोग क्या है? पतेल जी हैं, एक लोग पांडे जी है बभाई पतेल और पांडे दोनों हो गए धरम तो एक हिंदु हो गए लेकिन उनकी जाति अलग अलग है तो इसलिए क्या होगा इस समाझ प्रकार कर नहीं करेगा इस प्रकार की साधि को नाइं तयससे इसमें है इसमें देखो इनका चर तो बराबर है दोनों में यक्स है इसमें दोनों में क्या है दोनों में चर यक्स है लेकिन इनकी घातें अलग-अलग है बच्चा इनके दाजाती अलग-अलग है घाते कैसे अलग है इमें देखो तीन घाते में दूए तो यह जुड़ेगा की कोशिस किया होगा इसको पक्का समझ गया होगा वो भूलेगा नहीं लाइब में कभी यह तब जुड़ता बिटा जब यह ऐसे होता यक्स की घात दो होता प्लस यह पांच एक्स की घात दो होता अब यह जुड़ जाता अब यह जुड़ जाता कैसे इनकी घात दो है इनकी या बच्चा पांच है तो यह दूनों जुड़ता ना तो पांच और एक का हो जाता अच्छा और यक्स की घात दो थी तो घात वही रहेगी जोड़ने पर घात में कोई परकार का फरक नहीं पड़ता है जोडने पर घात में कोई फरक नहीं पड़ता, जितनी घात रहती हमेशा उतनी ही रहती है लेकिन गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है याद रखना, अगर कहीं दो भी, दो वेरियबल्स को, सुरी यार क्या बोलेंगे, दो बीजिये बेंजक दो बीजिये बेंजक या आलजेबरिक एक्सप्रेशन को अगर आप एड़ कर रहे हो, तो कभी भी उनकी घाते नहीं बदलती है घाते उतनी ही रहती है, लेकिन अगर उनका गुड़ा कर रहे हो, तो घाते जुड़ जाती है यह 1999 का एक्जामपल नहीं है, कि यह आज का एक्जामपल है, आज का समाज सोभिकार नहीं करता है, देखते हो, लोग मार देते हैं, अगर कोई कर लेता है साथो यह अगला कौन कर रहा है भाई टाइम आउट अगला कौन कर रहा है, मिस्टर यह पीवियर स्टेडी लाहबाद से और कौन कर रहा है, क्या नाम, पीते इंद्र जी आप कर रहे हो क्या बोलो जल्दी हाँ कमेंट देख रहे हो क्या आप चलो तो यह होगे, आप लोग कर लोगे अब आप कमेंट देख रहे हैं अगर तो कमेंट करिए नहीं तो फिर मैं हटाने वाला हूँ आपको बताईए जल्दी बताईए सुबह हम सिंग को हटाईए भई सुबह हम सिंग को हटाईए देखो यहां से समझो आगे क्या है समझना यहां समझो अब मुझे आप लोग बताऊगे यक्स प्लस वन का यक्स प्लस वन में मल्टिपल करना है यह दिया गया है ठीक है चलो बोलो जल्दी बोलो चलो ठीक है सब कुछ मस चल रहा है आदी तिरपाथी देखो यहां से समझो बेटा इनका मल्टिपल करना है आप मुझे आगे बढ़ाना यह आपके 2.5 एक्सरसाइज में दिया है एक्सरसाइज 2.5 में दिया यह कहीं अलग से नहीं है यह चैप्टर का है आपके पढ़लों मैं बता रहा हूं रुख जाओ तुमको मैं किताब खुलवा देता हूं एक मिनट बेटा देखो सर्बसमिकाओं का गुड़ा करना है ठीक है पहले हम तुम्हें लांग बिदी सिखाएंगे लंबी बिदी वाला पहले सिखाएंगे उसके बाद आगे बाद करेंगे ठीक है पहले लंबी बिदी वाला समझो अगर इनका दोनों का गुड़ा करना है तो जो इस टेंडर तरीका है पहले उनको समझो बड़ी इमानदारी से समझो मैं कमेंट देखूंगा तो पागल हो जाओंगा अमर जाओ तुम लोग कमेंट में और क्या बोलू आत्मा से यह आवाज निकल रही ना देखो यक्स का क्या करेंगे पहले इस यक्स को पकड़ेंगे और इसमें दोनों में बारी बारी गुड़ा करेंगे समझो तो यक्स का multiple बेटा यक्स में करोगे तो final में यह आपका बन जाएगा x x ठीक है इस x का multiple मैंने x में कर लिया अब मेरा ये काम हो गया खतम अब ये सीधा-सीधा इसके लिए हो गया ठीक है अब बीच में कौन सा साइन है देखो यहां भी पलस है यहां भी पलस है तो यहां पर तुम क्या लगाओगे पलफ लगाओगे लेकिन तुम्हें चिन यह देखना है अब इसी यक्स का गुड़ा इस दो में करोगे तो यह दो गुड़े यक्स होगा या फिर यक्स पकड़के दोनों में गुड़ा कर दिया अब तुम समझो यहां से और कुछ यहां से समझो यह यहाँ गया अब देखो हमें यह वन पकड़ना है इस से इन में दोनों में गुड़ा करना है यह चीद समझो थोड़ा आशान नहीं था अगर समझ लोगे तो अच्छी बात है बहुत आसान नहीं समझोगे तो कभी लाइफ में समझत Nathan आएगा यह समझ लो यह बहुत आसान नहीं है जितना तुम लोग चैटिंग पैटिंग करे जा रहे हो न कभी आने वालों नहीं है अब यहां पर प्लस वन का मुल्टीपल करो पहले एक्स में तो वन का यक्स में करोगे तो वन इंटू एक्स हो जाएगा ठीक है सिर्प चिन् है जो मैंने यहां तक लिखा हुआ है ठीक है को कुक बिथ मीना मैं तुम्हें कितनी बार बताओं कुक बिथ मीना तुम पांच घंटे भी पढ़ सकती हो या पढ़ सकते हो पीवी आरे स्टडी एप डाउनलोड करो उसमें जाके जोईन कर लो समझ में आया ना बात बस मैं भी यही बता रहा हूं आप समझ झालो जलो अब यक सका एकस में करोगे तो podemos कर सब्सक्राइब करोगके ठीक हो जाएगा ऐस Кто as a 700 हो जाएगा वागे फाईनल में आपका अनसर हो जाएगा लेकिन यह दोनों भी जुड़ेगा तो यह सका स्कुर प्लस 3x plus 2 आएगा यह आपका final वाना answer हो गया मतलब आपके गुड़नखंड यह दोनों थे और आपका final answer यह आया अच्छा एक बात बताओ कि क्या आप जानते हो क्या आप जानते हो अगर इसके गुड़नखंड करेंगे तो यह आएगा हाँ जानते हो कि नहीं बोलो क्या आप जानते हो कि अगर हम इसका गुड़नखंड करेंगे तो यह दोनों आएगा सभी बच्चे बोलो हाँ चले आगे अब इसे कर लोगे ना सभी चलो अगले कुश्चन पर आगे चलते हैं वर्तिका जी नंबर इस क्रीम पर चल रहे न कैसे जॉइन करें क्या करें उस पर संपर करो उस पर संपर करो दिन में सब बताएंगे चलो अब मुझे कुश्चन और बताओ बिटा एक ठी और बताओ छोटा सा अगर हम तुम्हें कहें कि यक्स का तीन और यह यक्स प्लस उन इसका गुड़ा करो तो कितना आएगा कोई मुझे बताएगा कितना आएगा रेनु चौधरी जी बताईए किटना आएगा कोसिस तो करो न भीया कोसिस तो कर लो न तुम आएगा आएगा कुछी बीजे आएगा कोसिस कर लो एक बार देखो मैं बता रहा हूं समझो यहां से सभी बच्चे यहां से समझो अब हम उतना बड़ा इस्टेप नहीं करेंगे जितना पहली बार किये थे अब इसे हम थोड़ा जल्दी में पूरा करेंगे ठीक है थोड़ा जल्दी में पूरा करेंगे उतना बड़ा इस्टेप नहीं क कर आया है कि जल्दी सभी बच्चे सेशन को तुरंद लाइक करो देर मत करो एक को सिकंड की बहुत जल्दी करो कि मनोर्ज सिंग करें नहीं और इमाल सूः कर दीजिये अगर आप खाली है तो से कुंट की पीछे मत पढ़िए पीबी एस्टटर judo और वाट्साप पर रिपलाई कर दीजिए अगर खाली हैं तो कमेंट की पीछे मत पढ़िए क्योंकि यह आपकी सुनने वाले नहीं है यह आपकी सुनने वाले नहीं है देखो अब मैं इस पर चलता हूँ भाइस अभी चल्दी सेशन को लाइक करो अगर अगली कलास भी तुम्हें पढ़ना है तो नहीं पढ़ना तो कोई बाती नहीं है इसमें यक्स का मल्टीपल करोगे बेटा यक्स में तो बाबू आपका यह हो जाएगा यक्स का स्कॉयर ठीक है फिर प्लस का साइन लगाओगे क्यों क्योंकि हम यक्स का यक्स में करने के बाद अब इस पार आएंगे वन में और वन के पहले प्लस है इसलिए यहां फिर प् अब हम ये तीन को पकड़ेंगे इन दोनों में गुड़ा कर लेंगे तो तीन को पकड़के यक्स में गुड़ा करोगे तीन के पहले प्लस है तो ये हो जाएगा प्लस तीन यक्स अब तीन को पकड़के वन में मल्टीपल करोगे बिटा तो वन के पहले प्लस है तीन के पहले भी प्लस है इसलिए यहां प्लस हो जाएगा तीन का एक में करोगे तो तीन हो जाएगा यह आपका क्या है यह आपका सिस्टम में बहुत ही आसान है इस तरह से क्या है बहुत ही आसान है है ना तो फाइनल आपका यह हो जाएगा यक्स का आसान है कि नहीं आसान है कि नहीं बेटा रभी संकर तुम इतना नाम बदलते हो ना तुम्हारी बहुत सारी आइटी बॉलॉक है समझ रहे हो ना तुम क्यों बदलते हो भई क्या मिलता तुम्हें क्यों तुम्हारा मतलब क्या है चाहते हैं क्या हो तुम क्विश्चन नंबर छटमा यहां से समझो कि सबको समझ में आ रहा है न अब देखो आगे आप लोग मुझे इसका आंसर बताओगे मैं नहीं बताने वाला हूं अब इक सरसाई 2.5 का पहला कोश्चन है एक मिनट रुख जा रुख जबाई 2.5 का पहला कोश्चन एक सरसाई 2.5 का पहला कोश्चन एक्स प्लस पोर एंड एक्स प्लस टेन इसका मुझे जबाब दो सभी बच्चे मुझे जबाब दो इसका चलो जल्दी बताओ कितना आएगा बहुत जल्दी करो के इसका आंशर मुझे जल्दी से बतादो जिनको नहीं आ रहा वो नो लिखें यन ओ नो जिनको नहीं आरा हूँ नो लिख के कमेंट करें य Centre जल्दी करो जिनको आरा हूँ आंसर बताओ जल्दी करो भाईया देखो बहुत टाइम नहीं है संदीप कुमार बेटा जबाब दो कर पाओगे या नहीं देखो पानी की जगह में स्याही पीने वाला था भी वो तो कहो पीया नहीं लग रहा है तेज से ना चलो अभीलास नरेश हरिकेस बलराज प्रेमचंद मनोज बचा नरेश तुम क्यों न कर पाओगे क्योंकि तुम बहुत चैटिंग करते हो तुम्हें पढ़ना तो है नहीं हेलो प्रियंका कैसी हो पुझा बेभी क्या कर रही हो तुमको तो सिर्फ इतना ही करना है वह तुम्ह है लेकिन मैं फिर भी देखता हूं कि तुम घरते हो कब तक करते हो श्र Kak म ऐसा को अर नहीं हुशन नहीं को save देखो ठीक है यह सिंपल सा है यक्स का मल्टिपल यक्स में करोगे बिटा तो यक्स का पहले यक्स में तो यक्स का स्कॉयर हो जाएगा पिर यक्स का मल्टिपल जब मैंने यक्स में कर लिया तो यक्स का स्कॉयर हो गया अब यक्स का गुड़ा हम करेंगे 10 में यक्स का एक बार इस एक्स में कर लिए अब 10 में करेंगे दोनों में बारी बारी करते हैं न तो 10 में करेंगे बच्चा तो यह 10 एक्स हो जाएगा इस तरह से हमारा आधा काम पूरा हो गया आधा काम पूरा हो गया हमने एक्स को पकड़के इन दोनों में गुड़ा कर दिया अब हम ये प्लस 4 लेंगे 4 4 का मULTIPAL इस यक्स में करेंगे बेटा तो ये 4X और फिर इसी 4 का मULTIPAL इस 10 में करेंगे तो यह हो जाएगा 14, 40, बस इतना ही करना है, ठीक है, सबको समझ में आ रहे ना, तो बिल्कुल प्यार फे देखो, जिसको ना समझ में आएगा बता देना, मैं फिर बताऊंगा अलग तरीके से, टेंसन मत लेना तुम, बस किवल देखना बस, जाना नहीं, चलो, दस एक्स का गुड़ा 4 एक्स में करेंगे बिटा, यह हो जाएगा 14 एक्स, और प्लस यह 40 वैसे वैसे जुड़ जाएगा, यह आपका हो गया अंसर, यह आपका एक्सरसाइज 2.5 का कुश्चन नंबर था, एक्सरसाइज 2.5 कुश्चन नंबर 1 का पहला पार्ट, अध्याय 1. 1.1 परस्ना वली, परस्ना वली 12.5 परस्ना वली 12.5 परस्न संख्या पहला का पहला, संदीब कुमार, सोनु गेमिंग, इस पानी को पीने से कुछ हो नहीं रहा है, बुझ तो रही नहीं है, पता नहीं क्यों, क्या पीना इसे, देखो, समझो, यह तुम लोग कर लोगे, अब इसी में का बुक का दूसरा पार्ट, यक्स प्लस 8, एंड यक्स माइनस 10, इसका मल्टिपल करो कितना होगा, कोई बताया है नहीं, बहुत जल्दी-जल्दी करवा दे तबो नहीं मज़ा आती है, बहुत धिरे-दिरे पढ़ा है, तबो नहीं मज़ा आती है, राहू ले दो बेटा, चलेगा, सब चलेगा, परिसान न रहो, चलो देखो, आगे समझो, इनका भी कर लेंगे वाजसे, यहां पर एक चीज़ ध्यान देना, यहां माइनस है, यहां पर चिन्द माइनस है, तो थोड़ा सा अलग हो जाएगा, ठीक है, चिन्द माइनस है, तो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, चलो, देखो यहां पर, तो बेटा, यक्स का मल्टीपल यक्स में करोगे, फाइनल में, तो क्या हो जाएगा, यक्स का स्कार हो जाएगा, और x का multiple 10 में करोगे तो minus ध्यान रहे ये plus में है ये minus में है तो minus का 10 x आएगा ये बात मत भूलना तुम हमने x को पकड़ करके इन दोनों में गुड़ा कर दिया बारी बारी हमने इस one पद को पकड़ा इन दोनों में कर दिया अब ये plus का 8 पकड़ेंगे प्लस है पहले तो प्लस कि 8 का multiple जब यक्स में करेंगे बिटा तो 8 x होगा मैंने वही लिखा है कि अब इस 8 यानि 8 का गुड़ा 10 में करेंगे ये 10 माइनस में है ये प्लस में है लाए तो यहीं क्छा था यहाथ है कि यह आपका फाइनल हो गया के ठीक है यह क्या हो गया मैंने होगे अ फाइनल हो गया आप बच्चा यह 2x केस्क्वायर ऐसे ही रहेगा यहीं आपका माइनस का 10x यह प्लस का ने हचा nau यह खाए गह तो लगता है अगर यह प्लस दस एक्स होता यह माइनस आठ एक्स होता यहां पर चिन प्लस का लगता ठीक है यहां पर क्या लगता प्लस का चिन लगता लेकिन दस बड़ा है और इसकी चिन माइनस है दस के पहले आठ छोटा आठ के पहले प्लस है तो जो बड़ा होता चिन उसी क लगता है। यह माईनस 80 ऐसे उतर जाएगा पस हो गई हम कॉल हो गया आपका फाइनल हो गया सब को समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में रहा है वी थे समझ में तो सभी साथी क्लास को लाइक करो जल्दी से देर ना करो भाई ब Windows को कुछ जिम्मेधारी होती यार क्लास को लाइक जरूर किया करो और दोस्तों में सेयर करना तो बिलकुल ना भूलो हां चलो आगे बढ़ते हैं ठीक है तो इस तरह के सारे सवाल तुम कर लोगे अब मैं तुम्हें कुछ इंपौर्टेंट वाला हूँ जो समझने लाइक है देखो यहां पर समझो बेटा है इंप्वाटेंट में क्या है है वो चीज समझ लो यहां से और एक चीज में तुम्हें और भी बता दूं क्या कल आप लोगों की दिन में कलास होने वाली है बहुत बड़ी कलास ह कि नहीं हाँ कल दिन में आपकी बहुत बड़ी कलास होने वाली है रहेगा ना लंबी चौडी कलास होगी कम से कम छा गंटा की कॉन कॉन पड़ेगा ए कि मैं टाइम बता दूंगा भी लेकिन मैं पहले ही बता दूं का आप कल बच्चा देखो दोपार में रखते हैं बारा बजाए से बारा बजावे से कम से कम चार बजा तक कलास होगी ठीक है मैं शुरू से पढ़ाय जाए गा नाइन्थ का चार बजे से और जादा बजे तक भी हो सकती है गमसाई रहेताने सिर्व कर दूपार में 12 बजें चार बजे तक को अभी को रही जाएगा नहीं हो रही है 12 बजने चार बज तक ज़ाए जा रहें लाएं तो अप्पर से चार बजे से चार बज़े तक ओर एक है है अगे क्या संधाना में आजी बड़ा neighborhood by सभेया का अगर 5 का गुड़ा करोगे बिटा प्लस 3 में तो यह बताओ मुझे कितना आएगा इसका आंसर सभी इमानदारी से बताना अगर 5 का गुड़ा प्लस 3 में करोगे तो क्या आएगा इसका आंसर तो 15 आएगा लेकिन यहां पर मुख्य बात है जो वो चिन कौन सा आएगा चिन कौन सा आएगा तो बेटा अगर दोनों प्लस प्लस है तो हमेशा चिन प्लस में ही आता है यह मैं चिन का कांसेप्ट बता रहा हूं यहां से सीख लो तो क्या आएगा जरा सोचो आप लोग क्या आएगा अगर एक प्लस है एक माइनस तो चिन हमेशा माइनस आएगा याद रखना क्या आएगा माइनस आएगा लेकिन सोचो अगर पहिला वाला माइनस हो जाता दूसरा वाला प्लस हो जाती है तब का था तब भी चिन हमेशा चि माईनस हुआ दोनों अलग अभर अगर ऐंहीत तो हम इसा माईनस यह आए गा है और कहीं दो इनौना यह jurgen हो जाए ताभ बिद्स हो जाए गाए यह हमें यह ऐम हूं मिलता है यह थीं इसकर्स मिलता है यह फैसकर्स निकलता है भाई अजकी डोनों च laquelle समान और सामान है तो प बताया हूं बाकि यहां 15 से कोई मतलब नहीं है कि हुआ है कि समझ रहे हो ना सभी भाई समझ रहे हो ना चलो अब हम कांसेप्ट वाले थोड़े थोड़े कुछ सवाल पूछेंगे आप लोग उसका मुझे जबाब दो फिर हम आगे बढ़ते हैं ठीक है कांसेप्ट वाले थोड़े थोड़े सवाल आप लोग बताओ अब चैप्टर खतम करने क्या चाहते हो के सभी बच्चे ना इंदफ़ाले अभी और पढ़ोंगे कि नहीं बंद करें कि अब ही और पढ़ोंगे कि पंद करें देखो जो चंव पता रहे कमेंट नहीं करपा hydrogen आए jsudno do होगे तो तुम कमेंट नहीं कर पाऊगे तो चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो कि देखो जो शुरू से पढ़ रहे हैं वह लोग नहीं परेशान इसका चउथा बड़ा खतर्नाक है यह पार्ट देख लो पहले तो मौ चउथा पार्ट ॐ य का स्कॉर प्लस 3 बटब्टा दो और y का square minus 3 बटा दो y का square minus 3 बटा दो यह क्या है यह आपस में गुड़ा करना इनको क्या करना है बच्चा इनको आपस में multiple करना है यहां से तुम तरीका सीख लो बेटा तरीका सीख लो यहां से तरीका सीख लो देखो अब इनका भी वैसे ही गुड़ा करना है लेकिन यहां पर एक चीज बन रहा है वो कौन सा चीज बन रहा है यहां पर एक सूत्र बन रहा है कि शूत्र लेकिन लगेगा क्या कि सूत्र तब बनता जब ये कुछ धंका होता तब यहां पर तो कुछ धंका मुझे लगनी रहे आप लोग बताओ इसको चल जाएगा क्या है कि हो जाएगा कर लोगे की नहीं देखो फार्मूला और मूला बनेगा काय में कि हो जाएगा की नहीं कि कमल की सोर को बला करो भाई कि कमल की सोर को बला करो इसे जल्दी बला करो इसे कि देखो बिटा अगर मैं बोलूं कि ये प्लस बी हो गया ये माइनस बी हो गया हां बन जाएगा देखो समझो यहां पर देखो अगर इसको ए मानो इसको बी मानो मान लो अगर देखो बन जाएगा माना y square बराबर a और 3 बटा दू बराबर b तो पिटा यह बन जाएगा आपका a plus b और a minus b तो final में a का square minus b का square क्यों भाई साब यह होगा ना बाबू तो इधर लाके मान रख दो न a का square का मतलब a का square का मतलब y का square यह y का square का square minus b का square मतलब 3 बटा 2 का square तो final में हो जाएगा बाबू आपका y का घाच 4 minus 3 तरिका 9 9 बटा 4 y का घाच 4 आएगा ठीक है सबको समझ में आ रहा है ना हरी केशी समझ में आ रहा है आभा तिर पाठी आरा समझ में ठीक है अभी हमारी कोशिस होगी रात के 9 बजे भी तुमारा रिवीजन करवा दिया जाएगा रात के 9 बजे भी एक लाइब होगा उसमें भी पढ़ लेना ठीक है ठीक है ठीक है ना बच्चा चलो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखो तुमें बहुत सारी कलासे मिलेंगी कि सच्ची बता रहा हूं बोलने में बहुत एनर्जी जाती है आदमी पागल हो जाए बोलते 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 कुछ खावा के आता हूं का हाँ जाए खावा के आए का तुम लोग पढ़ते रहो रहाम से कि साही रहेगा कि नहीं मुझे पता है तुम कई से पढ़ोगे तब तक चलो देखो आगे हमारे क्वेस्चन का आंसर ने दिया बहिए इतने लोग है मैं आंसर देंगा तो फिर होए गया आंसर देता रहूंगा कि अगला question जो है उसका answer सभी कर लोगे हां हाँ हां टेस्ट होगा कल कल टेस्ट होगा सुभेरे 7 बजे तुम लोग आना कि चलो देखो आगे कि अगला question इसका पाचिमा पार्ट देखो इसका कह रहा है 3-2x और 3-2x इसका अंसर कर लोगे पिरसूत के बाद आपका पहिला सब खतम हो गया इसका कर लेना आपका पहिला खतम हो जाएगा और आज का जो कलास है वो मैं खतम करूंगा लेकिन अभी ऐसे नहीं खतम करने वाला पहले इसका जबाब दो जल्दी बताओ कितना आएगा फटापट देर ना करो भाई ऐसे मजा नहीं आ रहे ही कहीं जाना नहीं अभी जल्दी बताओ कितना आएगा अचा एक बात बताओ इसको तो बताओ फटाफट उसके बाद एक ठीए और बताओ देखो यह सारे चीज़ तुम्हें आने चाहिए बीटा अगर तुम्हें यह नहीं आ रहा है तो समझ लिव तुम कर बाध हो रहे हो इसका अंशर बता उ मुझे इसका अंसर बताओ अगले वाले का अंसर बता वियक्स प्लस जीरो कि इन्टू एक्स अपां फाइव इन्टू यच्स अपान फाइव इंटू ईक्स के गाथ और एके घात तीन इसका अंसर कितना आएगा दूसरे वाले का बताओ कितना आएगा कमल की सोर बाटा समझ में आ रहा है नितिन गुपता आदी पिर पार्थी बताइए कितना आएगा देखो बेटा बहुत ही सिंपल सा है इसका देखो मल्टीपल करेंगे यह देखो पर उपर की तरफ है नीचे की तरफ है फाइनल में अगर हम इसको दिखाए तुमें तो यह ऐसे बन जाएगा ऐसे बनेगा ना तो उपर का जो दो आता नीचे का चार गात इससे यह मानलों एक परकार से घट जाता है अगर मैं डीटील में बताओं तो इसे समझो करद कि यह नीचे चार हो जाएगा अंगर कर देखो मेरा भी गया है थोड़ा सा रुख जो थोड़ा से रुख जाओ शाही भर लेता हूं कितना आएगा इसमें राम् जक्विंदरा बताएक कितना आएगा श्लदी बताओ quest labta अब अंगोरी व कितना एगा जलुदी बताओ लेख बिल्कुल भी तुम तेंसन मत लेना एक भी पैसे का कर लोगे ना सभी चलो ठीक है अब देखो बच्चा उसमें यक्स का स्क्वाइर से जो दो घात है वो कम हो जाएगी है जो घात कम हो जाएगी ना अभिलास का उत्तर आ रहा बीजे कुमार बहुत अच्छे बीजे जी सही है गोपी चंद उजमा का भी सही है पूजा कुमारी ठीक है भाईया यह ऐसे हो जाएगा यक्स का स्कॉायर का मतलब है यक्स गुड़ यक्स यक्स की घात 4 का मतलब है यक्स गुड़ यक्स गुड़ यक्स गुड़ यक्स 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 यह इसका मतलब है थोड़ा पोश्ट मादम करने पर समझ में आ रहा है तो बैटा एक च्स से 1 एक च्स, दूसरे ख特 всё फाइनल में ऊपर एक बचा होगा कुछ नहीं है तो और नीचे दो ठी एक्स बचा है मतलब एक्स का स्कॉयर तो यह आपका अंसर हो गया यह थोड़ा सा डीटील में ले जाने के बाद समझ में आता है ठीक है अच्छा इसका अंसर कायेगा चचाय में देखो जीरो है एक जीर मीरा समझ में आ रहा है نीरज कई हश चलो तुमा मिठा देता हूं इसे आप लोग यह सब कर्लोगे न आच्छा एक बात बताओ मुझे क्या 아क पको कलास का टाइम पता है ह। सभी बच्चों को काई क्रास कैं कि कितना बजे होती हे उत्यु arma साम को साथ बजे होती है कितना होती है बेटा साम को साथ बज़े होती है कि बंद करा जाए कि मुझे लग रहा है अब मन नहीं लग रहा है न तुम लोग का मन नहीं लग रहा है न अच्छा सर्बसमिका वाला कुछ करवा देता हूं थोड़ा रुको हां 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 रुकजा रुकजा चाचा रुकजा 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 सूत्र लिखो सूत्र लिखो most important याद करके आना नहीं याद करें तो कल से पड़ेगी लिखो A plus B का whole square चलो बताओ क्या होगा यह कोई बताए मुझे क्या आएगा अभी कुछ लोग ज्यादा च्छट केंगे जब मैं बताऊंगा तो कहेंगा मुझे आ रहा है आ रहा है कितना आएगा बताओ देखो समझो बेटा यहां पे आपका यह A का स्क्वायर प्लस यह B का स्क्वायर प्लस टू अभी होता है यह सूत्र है बहुत इंपॉर्टन है याद रखना इसे कुछ लोग 2 A B को पहले भी लिख सकते हैं बीक इसक्वायर को बात में लिख सकते हैं इसमें कोई समस्या नहीं है दोनों सही होता है यह अगर तुम ऐसे से हो त lesson इसमें कोई भी गलत नहीं है यह दोनों सही है चाहिए तुम इसको लिखो चाहिए उसको लिखो एँ stating में इसमें आर लिख सकते हो और रार कमतलब दोनों सही हैं 6 जो मायनिस वाला होता बैता यह ऐसे होता ď A2 उमाईटTT हैं नहीं पहले इस्टम से लिखते हैं यह बी-का स्कॉयर ऐसे ही रहेगा यह माइन होता है है University यानि हमारा जो दो बारा है यह माइन रहे होता है याद रखना चिंड का इस थो द suivे बच्ड बच्चों को अकशर हो जाता है बहुत हो यह दोनों तरीका क्या है सही है ठीक है यह फर्मूले बहुत इंप्वाटेंट है राज् intéress याद करके रखना बबू कि एक neurion छोटा सा पर फर्मूला है यक्स का स्कुराइअ स्कुराइअ है यह आपका ओ जाता है यक्स माइनस बाई यक्स ब्लस दो इसको चाहे तुम ऐसे लिखो या तुम इसको पहले लिख दो एक्स प्लस वाई एंड एक्स माइनस वाई यह दोनों सही है अलग अलग जगह तुम्हें अलग अलग तरह से मिल जाएगा तो तुम यह मत कहना कि यह सही है यह गलत है यह गलत है वो सही है यह गलत है वो सही है जैसे ही कान पकड़ के इधर से खीच रहे हैं इसे तो दात निकल जा रहा है ना वैसे अगर हम इसको इधर से खोपड़ी गुमा एक पकड़ खीचेंगे तब निकलेगा इसको इदर से खीचने तब हो निकल रहा है इधर से खीचेंगे तब निकलेगा यह यह दर्द उतने हो गाये वह ऐसे इसमें भी होता है जा़ जैसे जाए भी गुड़ा करो वह तर उतना ही एक पूलो जो अगर आप अध्यू करो यह घ्र जबल से लाइक करो Sammy जिमेदारी समझो अपनी और हम लोग आगे बढ़ते चलें ठीक है इसमें एक सर्वसमिका होती है बेटा जब हम लोग समीकरण बनाते हैं X प्लस A and X प्लस B वाली इसको भी लिखलो X प्लस A और X प्लस B जब हम लोग समीकरण बनाते हैं तो यह सर्वसमिका लगती है जिसमें आपका यह प्लस होता है और यह A प्लस B इंटू X और प्लस यह आपका A भी होता बेटा ठीक है यह भी सभी यह क्या है सर्वसमिकाएं हैं लिखलो यह क्या है अलजेबरिक आइटेंटीज हैं यह सभी सर्वसमिकाएं हैं लिखो जल दी से सावन राज बेटा पढ़ लो पढ़ लो सबको समझ में आया ना किसी को कोई परिशानी है रानी नहीं न बच्चा और सूत्र लिखो आगे अगली सर्वसमिका लिखो बेटा यक्स प्लस Y का होल क्यूब यह सब याद करोगे तो अच्छी बात है नहीं करोगे तो तुम जानो तुम्हारा काम यक्स क्यूब प्लस Y क्यूब प्लस थ्री एबी थ्री एबी मतलब यक्स वाई और यह एक्स प्लस वाई देखो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि गुरु जी हिया तो एबी एबी लिखेया यह एक्स वाई लिखेया यहां तुम कुछ भी लिख सकते हो यार यहां भी नो समझो बस इनके जो बैरेवल सहीन उसे रहा है कि नहीं पिल्पी मुजिक राजस्थानी पढ़ा नहीं जारा गयर है ज़्杜ादा हो रहा है ना सुझा है बंद कर दे रहा हूं परिसांद नरहात Sp turn था रोगा एक घंटा से कम नहीं होना चाहिए आज पूरा पूरा मैंने एक घंटे पूरा किया है ना कि इनका इस क्रीशाट लेम है रहा हुआ हुआ है कि इस क्रीशाट लेम्हा रहा है चलो फोटो की चाने के लिए खड़ा था कौनों गधा खिच्वे नवाइद नदेर तब गजब बैच जती है चलो देखो अचा यह सुनो एक काम करना अप लोग जिनके घर में दो vendors होगी ना जैसे आप पढ़ रही हो ऐसे लाइब ना आप दूसरी मोबाय्ल से उसका रिकार्ड करना इसक्रीं जैसे मान लो तुम hairy में पढ़ रहे हो तो दूसरी मोबायल से ऐसे रिकार्ड करना और रिकार्ड करके ह तो आज आप लोग इसे जरूर करना जितने बच्चे जुड़ें अगर दस बच्चे भी करते हैं उन्हें प्रीमियम कलास दिया जाएगा आप लगभग की लोगों के घर में दो मॉवाइल होगी मम्मी चाचा बैया दीदी मांग लो किसी का हां उसमें इसे रिकार्ड कर लो जाएगा अपने वाट सब्सक्राइब लेना और अपने से हमें भेज देना जो नमबर नीचे चल रहा है उसी नमबर पे तुम्हें भेजना है ठीक है यह जरूर करना और अगर हो साके तो आसे भीजवाना कि जैसे कोई तुम्हारे घर में उससे रिकार्ड कर लो मालो तु कि तुम भी दिखो तुम भी दिखो के और बहतर होगा है ना कैसे बैठ के पढ़ लेकिन कपड़ा पढ़ा पैने रहे ना चड़ी पाहिन के मत बैठना बेचती निया करवाना कि हमारे इस्टूडेंट आप मतलब पाहिन लेना चलो समझ रहे हो ना ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आनलाइन क्लास है तो आनलाइन में कभी-कभी ऐसा हो जाता है तो नीचे जो नंबर चल रहा है आप उसी नंबर पर वाटसप पे भेजना आप सभी को प्रीमियम क्लास दिया जाएगा पेड़ वाली क्लास जो भी ब बनवालो अभी अभी बनवालो तुरंद अभी मैं पढ़ा रहा हूं ना आगे चलो तो बच्चा यह इतने फार्मूले हो गए माइनस वाला लिख लो देखो मैं आकिकत बता रहा हूं क्योंकि जो बच्चे घर में बढ़ते हैं गर्मी का महीना है कोई नहीं देख रहा है मजबूरी नहीं ठीक अच्छा थो कि एकस माइनस وाई होलड जल्डी आगे लिखो फार्मूले इसने स्ब माइनस होता है यकस क्यूब माइनस एक्च याइचान यह सूत्र याद रहने चाहिए ठीक है याद रहने चाहिए चलो जल्दी करो मुझे लगता है मैंने सारे जितने भी इसमें फर्मूले थे मैंने बनमा लिया ना देखो जिनके पास एक है वो परिसान नहीं होंगे कोई बात नहीं है पढ़ातों मैं रहा हूं ऐसे भी लेकिन इनको पास संभव हो जरूर करेंगे जिनके पास संभव हो जरूर करेंगे जिनके पास एक है उनको कोई बात नहीं है चलो इसको लिख लो बस लगबग सारे सुत्र हो गए तो बच्चा अच्छा एक बात बताओ मैं एक पोल कर रहा हूं कमेंट बाक्स में आप लोग उसमें यस या नो करो मुझे लग रहा बहुत तेज बोल रहा हूं का एक मिनिट आप लोग सिर्फ या नो बोल दो अभी मैं एक पोलिंग में कुईस्टन कर रहा हूं उसे देखो जल्दी से क्या आपके पास अभी बिखो किसी के पास होगा मतलब आपके घर में कोई भी हूँ अगल बगल अभी कोई भी आपकी अगल बगल है उसका मुभाइल लेके भी तूं कर सकते हो ठीक है देखो मैंने एक पोल किया आप लोग उसका जबाब देदो फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं आप लोग ओटिंग करते रहो और मुझे ये बताओ कि आपका जिला कौन सा है और मतलब कहां से पढ़ रहे हो जैसे आपकी कलास परियागराज उत्तरपरदेश से हो रही है आपकी कलास परियागराज उत्तरपरदेश से हो रही है आप लोग कहां से हो देखो बेटा ये नंबर में लिख दे रहा हूं जरूरी है बहुत इंप्वाटेंट आप लोग इस पे वाटसब पे वीडियो बना के भेजना जरूर अगर कोई है आपके अगल बगल में आपक मतलब बात्रीम उत्तरब वाला नहीं माहुल रों मिरियाSO करके मजना क्या जरूरा चिंशान रहें भात्माथ को अब बीडियो यह नहीं कि यह बता रहा हूं कहानी ठीक है चलो तो आज का क्लास फिर इंड करते हैं प्यारे बच्चों अगर कोई भी सीकायत है आप लोगों की तो आप बताओ ठीक है ठीक है बच्चे बहुत अच्छे तो बच्चे हमारे जो जुड़े हुए हैं पूरे देश से जुड़े हुए हैं दूर दूर से जुड़े हुए हैं कोने कोने से जुड़े हुए हैं तो सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैंने देख लिया आज मैं किसी का पढ़ न पन्णावलों का इसी चैनल पर तो आप लोग जरूर देखना और उसकी link को इसमें पर चनल नहीं जॉरें सब ठीक है डेली बेजा जाता बिटा सभी कलासे आपको टेली गराम चैनल पे भेजी गई है अभी जोईन करोगे अभी मिल जाएगा तुरंद मिल जाएगा तो टेली गराम अगर तुम नहीं जानते हो क्या है तो यूटूब पे सर्च करो पीवियर स्टडी टेली गराम या जोईन करें क्या फाइदा इसको करने का उस वीडियो में सब बतायागा यूटूब पे सच कर लो क्या लिखोगे यूटूब पे लिखोगे टेली गराम पीवियर स्टडी मिल जाएगा वीडियो सब से उपर बहुत बहुत थैंक्यू फिर आज के लिए